Hey guys, what's up and how is your IELTS preparation going on? मुझे पता है IELTS बहुत सारे स्टूडेंट्स को पेनफुल लगता है और कई बार तो वो फ्रस्ट्रेट भी हो जाते हैं, लेकिन इस वीडियो में आपके साथ मैं शेयर करने वाला हूँ छः ऐसे आइडियाज़ जो आपकी IELTS की प्रेपरेशन को बना देंगे बहुत ही interesting and you will definitely say कि इन आइडियाज़ के साथ ना सिर्फ आपकी हुई इम्प्रूवमेंट बट आपने बहुत फन एंड एंजॉय भी। आइए स्टार्ट करते हैं ये वीडियो और मैं एक एक करके आपके साथ ये सारे आइडियाज़ शेयर करूंगा एंड I hope इनको फॉलो करने के बाद आपकी IELTS की इम्प्रूवमेंट होने वाली है बहुत ज़्यादा ज़बरदस्त। लेकिन before I move ahead I request you to please subscribe my channel, help us to get the count close to 20,000 ताकि मैं आपके साथ राइटिंग के वीडियोस भी शेयर करने शुरू करूं। जी हाँ, एग्जैक्टली मैं इसलिए रुका हुआ हूं क्योंकि मेरे को बहुत सारे स्टूडेंट्स रिक्वेस्ट कर रहे हैं ऑन राइटिंग, बट उसके लिए मैंने टारगेट रखा हुआ है 20,000 का सब्सक्राइबर काउंट। जैसे ही हो जाएगा 20,000 आपको मिलने शुरू हो जाएंगे videos related to writing and I bet on that मेरे राइटिंग आइडियाज़ आपको मेरी स्पीकिंग आइडियाज़ से भी सिंपल और इजी लगने वाले हैं जो आपकी राइटिंग में भी स्कोर इंप्रूव करने में मदद करेंगे। तो अभी ये वीडियो कंप्लीट देखिएगा और एट the end मुझे कमेंट में ज़रूर बताइए अगर आपको लगता है कि वाकई ये आइडियाज़ बहुत इफेक्टिव रहेंगे। And do not forget to press the like और dislike button as per your choice. और सबसे पहला और सबसे इफेक्टिव आइडिया है चैटिंग कीजिए। एब्सोल्युटली खुश हो गए हो, चैटिंग करनी है। चैटिंग कोई भी आपको करने से नहीं रोके अगर आप IELTS कर रहे हो, लेकिन चैटिंग कहाँ पर करनी है और किसके साथ करनी है ये थोड़ा ध्यान से सुन लो। मेरे साथ नहीं करनी, किसी अपने दोस्तों के साथ नहीं करनी। आपको चैट ग्रुप्स में जाना है, अपने इंटरेस्ट के एक ग्रुप में जाना है। Don't go for adult chatting और इस तरह की फालतू की चैटिंग नहीं करनी। इंटरेस्ट, अगर आपको ट्रैवलिंग में इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट आपका एजुकेशन में इंटरेस्ट है, ऐसे किसी एक ग्रुप को ढूंढो। नंबर टू, किसके साथ करनी है? Try to chat with Europeans. सही सुना आपने, हमेशा ट्राई करो कि आप किसी यूरोपियन से चैट करने की कोशिश करो। इसके दो रीजंस हैं। सबसे पहली ये बात है कि आपकी कोई और कॉमन लैंग्वेज नहीं होगी and you will be forced to communicate in English only. अगर मेरे से या किसी अपने दोस्त से बात करोगे अगर बात नहीं समझा पा रहे हो तो एक सेकंड में रीजनल लैंग्वेज में चैट करना स्टार्ट कर देते हो, लेकिन यहाँ पर आपके लिए पॉसिबिलिटी नहीं रहेगी। और नंबर टू, आपको शायद ये नहीं पता है, यूरोपियंस की इंग्लिश भी बहुत ज़्यादा स्ट्रांग नहीं होती, क्योंकि उनके लिए भी वो सेकंड लैंग्वेज होती है, वो भी काफ़ी हेजिटेट और नर्वस फील करते हैं। तो यहाँ पर क्या होगा कि आपका और उनका लेवल काफ़ी हद तक सेम रहने वाला है, तो आपको इंग्लिश में उनके साथ कम्युनिकेट करने में काफ़ी ईजी रहेगा। तो अब इनके साथ आप करो बातें, के साथ अपने culture, food, language, dresses, whatsoever, किसी भी चीज़ के साथ रिलेटेड करो चैट और इम्प्रूव करो अपनी इंग्लिश। एब्सोल्युटली। और एक और खासियत है कि यहाँ पर आपको चैटिंग करते हुए काफ़ी टाइम मिलता है सोचते सोचते मैसेज टाइप करने का, तब तक उसके पास आता रहेगा टाइपिंग टाइपिंग। तो अगर आपका मैसेज अगर लेट भी हो जाता है तो वो सोचेगा शायद इंटरनेट स्लो है, आप स्लो नहीं हो। तो मूव करते हैं आइडिया नंबर टू पे। आइडिया नंबर टू है start watching educational channels. See, बहुत सारे आज चैनल चलते हैं हमारे केबल नेटवर्क पर, नेट जियो, हिस्ट्री 18 और कौन सा होता है यार, एनिमल प्लैनेट, एनिमल प्लैनेट होता है जी। और बताइए भाई साहब, नेशनल जियोग्राफिक एंड, तो ये बहुत सारे एजुकेशनल चैनल्स हैं, इनकी आपको हैबिट बनानी पड़ेगी। At least one two two hours in television channels को देखना शुरू कीजिए। अगर पॉसिबल है तो आप इनको इंग्लिश लैंग्वेज में ही देख लो, बट कोशिश ये करो कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा चीज़ समझ आए, जिसके लिए आप रीजनल लैंग्वेज भी अपनी चूज़ कर सकते हो। इसका कारण ये है कि इस आइल्स एग्ज़ाम के जो कॉन्टेक्स्ट हैं, for example natural world, medical science, technology, इनके बारे में आपको किसी स्कूल बुक्स में नहीं पढ़ने को मिलेगा। लेकिन एक एक शो इन चैनल्स का, एक एक डॉक्यूमेंट्री, इन सभी चीज़ों पर बहुत सारे रीडिंग पैसेजेस बने हुए हैं, बहुत सारे राइटिंग एसेज हैं जिनमें आप इनको कोट कर सकते हो, तो आपकी ओवरऑल नॉलेज इंप्रूवमेंट होगी towards IELTS by watching these TV shows. तो नेक्स्ट टाइम आप टीवी अगर देख रहे होगे तो मम्मा पापा आपको रोकेंगे नहीं, तो उनको मेरी वीडियो में बता देना कि उन्होंने कहा था कि ये चैनल्स देखने शुरू कर दो। मूव करते हैं आइडिया नंबर थ्री पे। Idea number three, don't read newspapers. बहुत सारी दुनिया आपको कहेगी न्यूज़पेपर रीड कीजिए, मैं कहूँगा न्यूज़पेपर मत रीड करो, क्योंकि गाइस मुझे पता है आप यंगस्टर्स हो, न्यूज़पेपर का नाम सुनते ही आपका मुंह बिल्कुल हो जाता है ढीला ढाला, आप बहुत बोर्ड फील करते हो न्यूज़पेपर्स का नाम सुनते ही, आपका कोई इंटरेस्ट नहीं है न्यूज़ में। लेकिन ये बात तो पक्की है कि किसी ना किसी चीज़ में तो आपका इंटरेस्ट है, शायद लेटेस्ट मोबाइल्स एंड ऑटोमोबाइल्स पर। और देखो हमारे जाट भाइयों के चेहरे पर स्माइल तो देखो कैसी आई है, और हमारे पंजाब ਦੇ ਜੱਟ ਵੀ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ मोबाइल्स और कारों तो अलावा और कोई काम नहीं है, they just love these things. Similarly, let's talk about those who enjoy traveling, जिनको घूमने का शौक है। Those girls who are interested in cooking. तो शायद मेरी इन बातों से आपको एक क्यू कार्ड याद आ गया होगा एग्जैक्टली, और वो क्यू कार्ड है मैगजीन पर। Start reading a magazine of your interest, क्योंकि अब क्या होगा, आप जब पढ़ोगे तो इंटरेस्ट से पढ़ोगे, आप उसकी एक एक चीज़ को पढ़कर समझना चाहोगे, जिसकी वजह से अपने आप आपकी डिक्शनरी भी खुलेगी या किसी ना किसी से आप ज़रूर पूछोगे भाई इसका मतलब क्या होता है। तो this way आपकी ओवरऑल रीडिंग के थ्रू इम्प्रूवमेंट आनी शुरू होगी और आपकी वोकेबलरी एनरिच होगी। डिस्कस करें आइडिया नंबर फोर। तो आइडिया नंबर फोर रहेगा watching English movies. English movies से भी ज़्यादा बेटर रहेगा अगर आप इंग्लिश ड्रामास फॉलो करना शुरू कर दो। बहुत सारे चैनल हैं, जी के कुछ चैनल्स हैं, स्टार के कुछ चैनल्स हैं, जिन पर आपको वैरायटी ऑफ शोज़ मिलेंगे। ज़्यादातर कॉमेडी होते हैं, जिनसे कॉमेडी भी हो जाएगी आपका। शायद आप अपना डिफरेंट क्यू कार्ड भी प्रिपेयर कर लो, क्योंकि कुछ स्टूडेंट्स ने कहा था सर आपका आइडिया कपिल वाला अगर आप किसी और शो के बारे में बता दो। तो इन इंग्लिश कॉमेडी शोज़ को फॉलो करना शुरू करो और साथ में आपका क्यू कार्ड भी तैयार हो जाएगा। कुछ Best शोज़ का नाम मैं बता सकता हूँ आपको, Mom, Friends, Two and a Half Men, Impractical Jokers और ऐसे और भी बहुत सारे हैं। तो अभी आपको करना क्या है, नो डाउट मूवीज़ भी गुड हैं, लेकिन मूवीज़ में एक्सेंट बहुत स्ट्रांग रहता है, वॉइस क्लैरिटी थोड़ी कम रहती है एज़ कंपेयर टू ड्रामास, क्योंकि बैकग्राउंड नॉइज़ इतनी ज़्यादा नहीं होती, लेकिन मूवीज़ में बहुत ज़्यादा म्यूज़िक होता है। तो आपको अपनी हैबिट डेवलप करनी है कि आपको सबटाइटल्स रीड करने हैं साथ के साथ। जितनी तेज वो बोलते हैं उतनी तेज अगर आप साथ सबटाइटल्स रीड कर पाए, इसका मतलब ये है कि आप भी उतना तेज बोल सकते हो। अगर आप नहीं तेज पढ़ पा रहे हो, इसके दो मतलब रहेंगे, या तो आप उतनी तेज बोल नहीं पाते हो या आप उतनी तेज पढ़ नहीं पाते हो। सो दोनों ही केसेस में by watching these shows you will improve your speech. और जो बच्चे कहते हैं कि ईडियम्स यूज़ करने चाहिए, तो इन शोज़ को देखो, तो यहाँ से आपको मिलेंगे कॉमनली यूज़ होने वाले ईडियम्स। तो इसी नेचुरल लैंग्वेज को जब आप फॉलो करना शुरू करोगे अपनी टॉक में, तो अपने आप ही आपके मुंह में से निकलने लगेंगे ईडियम्स, आपको याद नहीं करना पड़ेगा या किसी यूट्यूबर की डाली वीडियोस को फॉलो कर कर अपने ईडियम्स की एक लिस्ट बनानी नहीं पड़ेगी। मूव करते हैं अगले आइडिया पर। मूवी से बाहर निकलते हैं तो थोड़ा म्यूज़िक सुन लेते हैं। तो अब इंग्लिश सॉन्ग्स भी आपकी हेल्प कर सकते हैं अगर आप चाहो इंग्लिश इंप्रूव करना।
अगर आपको फ्लुएंसी में दिक्कत है, those who stammer, those who face a lot of problem of hiccups, मतलब थोड़ा सा बोल I I I went to and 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 so जो बच्चे ये करते हैं तो उनको क्या करना चाहिए, एक इंग्लिश सॉन्ग प्ले कीजिए यूट्यूब के ऊपर और लगा लीजिए हेडफोन्स। लेकिन गाना कौन सा लगाना है, यही तो बात है। गाने आप वो चूज़ करोगे जिनके आपको स्क्रीन पर पढ़ने को मिले लिरिक्स। फैंटेस्टिक। एक सॉन्ग बताता हूँ आपको, ये ढूंढ कर देखना, don't give up. Don't give up एक सॉन्ग है, इतना रिदम में चलने वाला सॉन्ग है और मोटिवेशनल सॉन्ग है कि हमें कभी भी हार नहीं माननी चाहिए। पीटर गेब्रियल का आपको शायद ये मिलेगा। पीटर गेब्रियल का आप ये सॉन्ग लगाओगे अपने मोबाइल पर, हेडफोन्स लगा लोगे और जैसे जैसे सामने लिरिक्स आते रहेंगे, एक दो बार की प्रैक्टिस से आपको ट्यून हो जाएगी बिल्कुल अच्छी तरह से याद, और फिर आपको बोलना है उसके साथ साथ फ्लुएंटली। ये सॉन्ग स्लो रहेगा, लेकिन जैसे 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 आप इम्प्रूव करते जाओ, आप अपने लिए उतने डिफ़िकल्ट सॉन्ग्स चूज़ कर सकते हो। और मे बी आप एमिनेम की तरह रैपिंग भी करनी शुरू कर दो इंग्लिश में फटाक से, लेकिन मैं तो नहीं कर पाता ऑनेस्टली स्पीकिंग। तो फाइनली मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा एक थोड़ी सी सीरियस चीज़, क्योंकि बहुत फन एंड मजाक हो गया, और अब थोड़ी सी सीरियस तरीके से अगर आपको आइल्स की प्रेपरेशन करनी है तो यार 10-15 मिनट के लिए न्यूज़ शुरू कर दो सुनना। लेकिन अब ये न्यूज़ कहाँ पर सुनने हैं, तो न्यूज़ आप सिर्फ और सिर्फ सुनोगे बीबीसी पर, या सीएनएन भी हम चूज़ कर सकते हैं। एक और भी चैनल है अल जजीरा शायद है, I am not very sure है, वैसे चेक कर लेना। न्यूज़ पर क्या है कि ये जो टेम्पो, जो स्पीड समझते हो आप, जो रहता है वो बिल्कुल सेम मैच होता है हमारे लिसनिंग टेस्ट से। तो जितनी ज़्यादा आप न्यूज़ सुनोगे, और दूसरी मेन चीज़ ये है कि बीबीसी का जो एक्सेंट है वो भी ब्रिटिश एक्सेंट है, जो ज़्यादातर हमारे आइल्स के लिसनिंग टेस्ट का भी है। तो इन न्यूज़ को सुनने से वंस अगेन एजुकेशनल चैनल्स की तरह आपकी नॉलेज तो डेफिनेटली इंप्रूव होगी कि what is happening world wide, जो कि आइल्स में ही ये सारी चीज़ें आपको डिफरेंट कॉन्टेक्स्ट में नज़र आएंगी, but at the same time clarity and pronunciation of words आपको समझ आएगी, जिससे आपकी लिसनिंग का स्कोर भी इम्प्रूव होगा और जब आप खुद भी बोलोगे तो आपकी प्रोनाउंसिएशन बेटर रहेगी। तो ये थे मेरे आज छः आइडियाज़ जो मैंने आपके साथ शेयर किए। अगर आपको लगता है कि वाकई आपके लिए ये इफ़ेक्टिव हैं या ऑलरेडी आप इनको अप्लाई कर रहे हो तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताओ and tell me how I can help you in your IELTS preparation so that in next videos I take care of those things. And I Ramandeep Singh say you goodbye right now and I will very shortly.